कभी स्वर्गी अजी जोगी की रहते उनके पुत्र अमिजोगी अपने गुसे की वजह से चर्चित रहे हैं ऐसी चर्चा रही है कि उनके गुसे का शिकार कई लोग हुए इसमें बड़े नेता भी शामिल थे यदि अमिजोगी के ट्वीट की माने तो शायद अब उनका गुसा देखने को नहीं मिलेगा जानने वाले ऐसा कहा करते हैं कि अजी जोगी सारवजनिक रूप से बेहत सौम में थे वे अपने गुसे को सारवजनिक रूप से व्यक्त करने से बचते बलकि अपने शब्दों से शान्ती के साथ गुसे को प्रकट करते थे लेकिन दूसरी और अमिजोगी बिल्कुल उलट हैं अब उनके ट्वीट से लग रहा है कि वे अपने पिता के गुर को सीख जाएंगे अमिजोगी के ट्वीट से लगता है कि उनके पिता स्वरगी अजी जोगी भी उनके गुसे को लेकर समझाईश देते रहते थे उनके शब्द जिनका अमित जोगी ने जिक्र किया है कि वे इश्वर के पास जब जाएंगे तो उनके क्रोध को साथ ले जाएंगे के संकेद अमित जोगी के साथ दिखाई पढ़ रहे हैं अमित अपने पिता के कद को कभी नहीं पाएंगे लेकिन उनके गुणों को आत्मसात कर सकते थे यदि वे ऐसा करते तो आज उन्हें सारोजनिक रूप से अपनी गलती का हैसास नहीं होता हाला कि सारोजनिक रूप से गलती को स्विकार करना एक बड़ी बात है और यही अमिजोगी का पहला कदम भी है अजीजोगी का सुभाव एक ऐसे नेता का था जो विपक्ष के किसी भी नेता से उनका संबंद मधूर बनाये रखता था उनके एक ही आहवान पर कई ऐसे नेता उनके साथ जुड़े थे जो सिर्फ उन्हें देखकर उनके साथ हो लिये थे अमिजोगी का प्रयास यही होगा कि उन्होंने अपनी गलती को सिकार कर लिया है अब आगे बढ़ा जाए स्वर्गी अजीजोगी के जाने के बाद पार्टी के कांग्रेस में विलय की बातें सामने आ रही थी जो बाद में खारिज भी हो गई अमिजोगी के लिए अपनी गलती को सिकार करने का यह बेहत सही समय था क्योंकि जादातर नेता उनके पिता की वज़ह से पार्टी से जुड़े हुए थे अब ऐसे समय में अपने पिता की तरह व्यवहार पार्टी के नेताओं को पार्टी से जोड़ कर रखने के लिए जरूरी है अमिजोगी ने संकेत दिया है कि उनका व्यवहार पहले जैसा नहीं होगा ऐसे में उनसे नराज, उनके गुसे के शिकार लोग उनसे उम्मीद कर सकते हैं दूसरी तरफ वे अभी कांग्रेस से 6 वर्षों के लिए निसकासित हैं और कांग्रेस में जाने की संभावना भी बन सकती है लेकिन ये उन पर निर्भर करता है कि वे फिर से कांग्रेस में जाने की सोचेंगे या फिर अपने पिता के बनाएं पार्टी को और सशक्त बनाने का प्रयास करेंगे Bureau Report, DNX TV, राइपूर